हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज मैं लेकर आई हूँ अंडा करी की recipe. मैक्सिमम लोगों को अंडा करी खाना पसंद होता है। रेस्टोरेंट जैसा अंडा करी बनाएँगे बिना कोई स्पेशल मसाला के। तो चलिए फ्रेंड्स, recipe शुरू करते हैं। तो अंडा करी बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक पैन ले लिया है। पैन को हम बढ़िया से गरम कर लेंगे। पैन गरम होते ही इसमें तेल डाल देंगे। तेल को भी गरम कर लेंगे। अब यहाँ पे हम प्याज डालेंगे। दो मीडियम साइज़ के हमने प्याज ले लिया है। इस तरह से लंबे लंबे बारीक काट लिया है। अब इसे हम गोल्डन ब्राउन तक फ्राई कर लेंगे। इस तरह से प्याज का इतना कलर आ जाए तो इस तरह से एक साइड कर लीजिए। इस तरह से। इसके बाद हम चार से पाँच लहसुन के कली ले लेंगे। इसे भी तेल में डालकर बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ पे हम टमाटर डालेंगे। एक बड़े साइज़ के हमने टमाटर ले लिया है। टमाटर को भी हल्का सा तेल में इस तरह से फ्राई कर लेना है। गैस का फ्लेम यहाँ पे लो ही रखें। हल्का सा इस तरह से मिला लेंगे। इसके बाद हम प्याज, लहसुन सभी को एक साथ इस तरह से मिक्स कर लेंगे। टमाटर को हमें हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है। इसके लिए हम ढक्कन लगाकर एक मिनट तक पका लेंगे ताकि टमाटर हल्का सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, टमाटर हल्का सॉफ्ट हो गया है। अब इसे इस तरह से हम एक साइड कर लेंगे और पैन को हल्का सा इस तरह से टेढ़ा कर लीजिए ताकि जो भी एक्स्ट्रा तेल हो एक साइड आ जाए। इस तरह से एक साइड करके थोड़ा देर इसी तरह छोड़ दे ताकि हल्का सा ठंडा हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, ठंडा हो गया है। अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे, मिक्सर जार में डाल देंगे। ठंडा करके इसका बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे। ठंडा करके ही पेस्ट बनाए। चलिए आगे की प्रोसेस कर लेते हैं। पाँच हमने बॉयल अंडे ले लिए हैं। अंडा को इस तरह से छुरी या फोक के सहायता से इस तरह से अंडा में हल्का सा छेद कर दीजिए ताकि अंडा आप जब तलेंगे तो अंडा उड़ेंगे नहीं। नहीं, अंडा उड़ते नहीं, तेल उड़ता है। तो अब इसमें हम थोड़ा सा मसाला डाल देंगे, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। बढ़िया से इस तरह से मिक्स कर लीजिए हिलाते हुए।
तो चलिए हम गैस की तरफ़ चलते हैं। उसी पैन में हम सभी अंडा को डालकर थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। अंडा का हल्का सा कलर चेंज कर लेंगे। आप चाहे तो बिना फ्राई के भी बना सकते हैं। जिन लोगों को फ्राई अंडे पसंद नहीं हो तो इसी तरह भी सेम प्रोसेस से बना सकते हैं। तो देखिए हमने हल्का सा फ्राई कर लिया है। अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। इसी पैन में थोड़ा सा तेल और डालेंगे। तेल अपना अकॉर्डिंग डाल लीजिए, कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब तेल गरम हो जाए तो हम एक चम्मच जीरा डालेंगे, एक तेज़पाता, एक दालचीनी, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, सभी को इस तरह से मिक्स करते हुए पका लेंगे। जीरा गरम मसाला जब पक जाए तो यहाँ पे आप गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए, हल्का सा ठंडा होने दीजिए। इसके बाद हम मसाले डालेंगे। आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी मिर्च। कश्मीरी मिर्च हम कलर के लिए डाल रहे हैं। जो हमने पेस्ट बनाए थे वो मसाले डाल देंगे। प्याज, टमाटर, लहसुन का जो पेस्ट बना था इसे डालकर बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। सभी मसाले को डाल देंगे, बढ़िया से मिक्स कर लीजिए। अब हम गैस का फ्लेम जला लेंगे इस तरह से। ध्यान रहे, सूखी मसाला जब भी आप तेल में डालें तो गैस का फ्लेम बंद करके ही डालें, नहीं तो मसाले जल जाएँगे। अब यहाँ पे हम कुछ मसाला और ऐड कर देंगे। स्वाद अनुसार नमक, मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, सभी को इस तरह से मिक्स कर लीजिए। मसाले के साथ एक मिनट तक भून लेंगे। इसके बाद वही जार मसाले वाले को धोकर इस तरह से थोड़ा सा पानी हम डाल देंगे। बढ़िया से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद ढककर लो फ्लेम पर दो मिनट तक पका लेंगे मसाले को। तो देखिए मसाले से तेल अलग हो गया है। अब इस तरह से कुछ देर हम मसाले को बढ़िया से भून लेंगे। तीन से चार मिनट तक लगभग मसाले को भून लीजिए। मसाले से तेल अलग हो जाना चाहिए। तो देखिए मसाले से तेल अलग हो गया है। तो फिर से हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। मसाले को थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे, क्योंकि हम इसमें दही ऐड करेंगे। दही जब भी डालें तो मसाले को ठंडा करके ही डालें, नहीं तो दही अक्सर फट जाते हैं। तो बढ़िया से दो चम्मच हमने दही ले लिया है। बढ़िया से मिक्स कर लेंगे दही को मसाले के साथ। अब यहाँ पे हम फिर से गैस का फ्लेम जला देंगे और दो से तीन मिनट तक बढ़िया से मसाले को फिर से भून लीजिए। एक चम्मच गरम मसाला पाउडर भी ऐड करके बढ़िया से भून लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले काफ़ी हद तक भून चुका है। मसाले से तेल अलग होना शुरू हो गया है। तो देखिए अब इसमें हम एक कप पानी डाल देंगे।
पानी को बढ़िया से ग्रेवी के साथ मिक्स कर लीजिए इस तरह से। अब अंडा डाल दीजिए इसमें इस तरह से। यहाँ पे अब अंडा भी पका हुआ है और मसाला भी, तो इसे हम ज़्यादा देर पकाएंगे नहीं, लगभग दो मिनट तक हल्का सा कुक कर लेंगे ढक्कन लगाकर। देखिए फ्रेंड्स, अंडा करी बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए हम सर्व करने के प्रोसेस में चलते हैं। अंडा करी बनाना है ना सिंपल, बिना कोई स्पेशल मसाला के आप काफ़ी टेस्टी अंडा करी आप बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। रेसिपी पसंद आया हो तो like, share और subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.